नमस्कार दोस्तों, Get Success 247 के एक और न्यू वीडियो में आप सभी का स्वागत है। दोस्तों मिशन राजस्थान पुलिस में आप सभी का फिर से स्वागत है। दोस्तों ये वीडियो है बेसिकली परिवहन के ऊपर, जो राजस्थान जीके में आपका एक टॉपिक है परिवहन, इससे आपका डेफिनेटली क्वेश्चन बनता है। एक या दो क्वेश्चन आपके पक्के इस टॉपिक से बनेंगे और ये हंड्रेड परसेंट श्योर है क्वेश्चन आएगा ही आएगा, ये आप सभी को भी पता होगा। और ज़्यादातर क्वेश्चन पूछे जाते हैं एन एच के, ठीक है, नेशनल हाईवे के क्वेश्चन है। तो आज मेरे पास परिवहन से रिलेटेड पूरे तीस क्वेश्चन है दोस्तों। तीस में से एक या दो क्वेश्चन आपके पक्का आएगा एग्जाम में, तो इनको रट लो, पूरा समझ लो, अभी भी टाइम है, देख लो इन क्वेश्चंस को। स्टार्ट करते हैं पहले क्वेश्चन के साथ। सड़कों से जुड़े सर्वाधिक गांव वाला जिला कौन सा है? गंगानगर। दूसरा, सड़कों से जुड़े न्यूनतम गांव वाला जिला कौन सा है? सिरोही। और तीसरा क्वेश्चन, सड़कों से जुड़े सर्वाधिक पंचायत मुख्यालय मुख्यालय वाला जिला कौन सा है? उदयपुर। चौथा क्वेश्चन, जस्ट इसके अपोजिट आते जा रहे हैं, एक सर्व एक में सर्वाधिक आएगा, एक में न्यूनतम आ रहा है। सड़कों से जुड़े न्यूनतम पंचायत मुख्यालय वाला जिला कौन सा है? जैसलमेर। ठीक है, अब नीचे देखना पांचवा क्वेश्चन, राज्य में राष्ट्रीय राजमार्ग संख्या एनएच कुल कितने हैं? कुल है उनचालीस। और अब इन उनचालीस एनएच की जो कुल लंबाई है वो कितनी है? आठ हज़ार दो सौ दो पॉइंट बीस किलोमीटर। तो हो सकता है पूछा जाए कि कितने राष्ट्रीय राजमार्ग है, तो उनचालीस। अब देखते हैं छठा क्वेश्चन, राजस्थान में सर्वाधिक लंबा राष्ट्रीय राजमार्ग एन एच पंद्रह। लेकिन अगर क्वेश्चन में अगर नया वाला एन एच पूछ लेते हैं तो अब जो इसका नया नाम है, नया एन एच बना है, वो है एन एच सिक्सटी एट। यानी पहले कहते थे एन एच पंद्रह, अब कहते हैं एन एच अड़सठ। कुल लंबाई कितनी है? आठ सौ तिरानवे पॉइंट पचास किलोमीटर। ध्यान रखना एन एच नया और पुराना हो स... वैसे बेसिकली चांसेस यही है कि एन एच आपको पुराना वाला ही पूछेगा, और अगर ऑप्शन में नया वाला आता है तो आपको वो भी पता होना चाहिए। सातवां, राजस्थान में सबसे छोटा राष्ट्रीय राजमार्ग कौन सा है? एन एच सेवेंटी वन बी, वो पुराना वाला था, नया वाला है नौ सौ उन्नीस। एन एच वही है, बस उसके नाम बदल दिए हैं, ठीक है, वो जगह चेंज नहीं हुई है, बस एन एच के जो नाम है वो बदल दिए गए हैं। ये है कहाँ पे? अलवर में। और इसकी कुल लंबाई कितनी है? चार पॉइंट सत्तर किलोमीटर। आठवां क्वेश्चन, राजस्थान का सबसे व्यस्ततम राष्ट्रीय राजमार्ग एन एच आठ, और इसका नया नाम क्या है? एन एच अड़तालीस और अट्ठावन, दोनों है, एन एच अड़तालीस और अट्ठावन कंबाइंड होकर एन एच आठ बनते हैं, ठीक है। तो नया एन एच कौन सा हो गया? अड़तालीस और अट्ठावन। आगे चलते हैं नौवें क्वेश्चन की ओर। अच्छा क्वेश्चन है, ध्यान से देखना। वह राष्ट्रीय राजमार्ग जो एक जिले से प्रारंभ होकर उसी में समाप्त हो जाता है, यानी किसी एक जिले में प्रारंभ हुआ और उसी में ख़त्म हो गया, किसी और ज़िले तक पहुंचा ही नहीं, ऐसे राष्ट्रीय राजमार्ग एन एच कितने हैं हमारे पास? वो है हमारे पास कुल, देख लीजिए आप कितने, पाँच है। पहला है सेवेंटी नाइन ए और नया नाम क्या है उसका?
four forty eight, N H four four eight, four hundred and forty eight, Ajmer Kishangarh Nasirabad, मतलब यहाँ पे वो चलता है। उसके बाद है इलेवन सी और उसका नया नाम क्या है? Two forty eight N H दो सौ अड़तालीस, कहाँ पे है? जयपुर में। अगला है छिहत्तर ए, सेवेंटी सिक्स ए, कहाँ पे है? उदयपुर में। और इसका जो नया नाम है वो क्या है? अठावन विस्तार। अगला पच्चीस विस्तार, ये वैसे ये खुद ही नया है, ये पहले नहीं था, ये नया बनाया गया है, वो है बाड़मेर में। और एक और है वन सिक्सटी एट, ये भी नया है सिरोही, यानी ये पहले नहीं थे, ये अब बनाए गए हैं। जब आपके राष्ट्रीय राजमार्गों के नाम चेंज किए थे जब इनको नया बनाया गया था। उसके बाद दसवां अच्छा क्वेश्चन है, ध्यान से देखना, इस टाइप सेम इस टाइप से लिखा हुआ आपको बुक में नहीं मिलेगा, तो ध्यान से एक चीज एक एक चीज़ ध्यान से देखना। दसवां, राष्ट्रीय राजमार्गों की सर्वाधिक संख्या वाला जिला यानी पाली। पाली में सबसे ज़्यादा राष्ट्रीय राजमार्ग निकलते हैं, सात है कुल। अब ये जो ऊपर वाले जितने भी नंबर है ये सभी पुराने वाले हैं और इनके परिवर्तित या नए नाम सभी नीचे हैं, तो ध्यान से देखना। एन एच चौदह, पैंसठ, पैंसठ ए, एक सौ बारह, एक सौ छियासी ए, एक सौ बानवे ए और तीन सौ पच्चीस। डिटेल में इसलिए बता रहा हूँ कि हो सकता है पूछा जाए, वैसे लगभग यही पूछता है कि कौन सा जिला है, तो पाली है, और कितने ज़िले लगते हैं इसके अंदर, कितने सॉरी ज़िले क्या है इसके अंदर, कितने एन एच है, सात है। अब इनकी बात करते हैं कि इनके एन एच के परिवर्तित नाम क्या है, नए नाम क्या है। चौदह का नाम परिवर्तित या नया नाम क्या है, एक सौ बासठ और बासठ। पैंसठ का क्या हो जाएगा, बावन, अठावन और बासठ। पैंसठ ए का चार सौ अठावन, एक सौ बारह का है पच्चीस, एक सौ छियासी का है एक सौ अठावन, एक सौ छियासी ए का एक सौ अठावन, एक सौ बानवे ए का एक सौ बासठ विस्तार, और ये जो तीन सौ पच्चीस है ये खुद ही नया है। ठीक है, तो पाली से कितने आपके एन एच लग गए, एन एच निकल गए सात। ग्यारहवां, सर्वाधिक जिलों से गुजरने वाले राष्ट्रीय राजमार्ग, यानी कि कोई ऐसा राजमार्ग जो सर्वाधिक जिलों से गुजरा हो। एक तो है दोस्तों एन एच ग्यारह और इसका नया नाम क्या हो जाएगा, एन एच इक्कीस, बावन और ग्यारह। कहाँ कहाँ से गुजरता है, भरतपुर, करौली, दौसा, जयपुर, सीकर, चूरू और बीकानेर। और दूसरा है हमारा एन एच छिहत्तर, सेवेंटी सिक्स, नया नाम क्या है इसका, एन एच ट्वेंटी सेवन। कहाँ कहाँ से है नीचे देख लो, नाम है सिरोही, उदयपुर, चित्तौड़गढ़, भीलवाड़ा, बूंदी, कोटा और बारां। ठीक है, इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, डीप में इसलिए बता रहा हूँ ताकि अगर थोड़ा सा टिपिकल अगर हार्ड पेपर बन जाता है तो डीप में से क्वेश्चन आ जाते हैं कई बार, तो वो चीज़ आपको ध्यान में रखनी है। वैसे क्वेश्चन यही बनते हैं। बारहवां, राजस्थान में राष्ट्रीय राजमार्गों की सर्वाधिक लंबाई वाला जिला उदयपुर। कितनी लंबाई है टोटल यहाँ पे, पाँच सौ अड़सठ पॉइंट सत्तर किलोमीटर। तेरहवां, राजस्थान में राष्ट्रीय राजमार्गों की न्यूनतम लंबाई वाला जिला वो है करौली। कितने किलोमीटर? ओनली सत्तावन किलोमीटर। उसके बाद राजस्थान में प्रथम रेल की शुरुआत कहाँ पे हुई थी? जयपुर रियासत में आगरा फोर्ट से बांदीकुई के बीच अप्रैल 1874 में। तो ये थोड़े हिस्ट्री के क्वेश्चंस आ जाते हैं, पहले के हैं, लेकिन परिवहन में आते हैं तो इंपॉर्टेंट है।
अब दोस्तों आगे वाले क्वेश्चन देखिए, पंद्रहवें, सोलहवें और सत्रहवें, ये जो तीन क्वेश्चन है ना, ये गेज पे रिलेटेड है, जैसे कि broad gauge, metre gauge, narrow gauge. अब गेज क्या है कि दो पटरियों की जो बीच की दूरी होती है, अगर वो एक मीटर से बड़ी है तो आ जाएगी ब्रॉड गेज के अंदर, अगर फिक्स एक मीटर है तो हो जाएगी मीटर गेज, उसमें तो नाम से ही पता चल जाता है। और एक मीटर से अगर छोटी है तो हो जाएगी नैनो गेज, या फिर उसे हम कह देते हैं सिंपल भाषा में छोटी लाइन। और ये जो ब्रॉड गेज है इसे हम कह देते हैं बड़ी लाइन। ठीक है, यहाँ तक तो क्लियर हो गया होगा। अब बात करते हैं ब्रॉड गेज की, तो दो पटरियों के बीच की जो दूरी है इसके बीच में है एक पॉइंट छः सात मीटर। फिट में बात करें तो पाँच फीट छः इंच। दूसरा बात करते हैं मीटर गेज की, तो नाम से ही बता रहा है मीटर, यानी कि एक मीटर इसकी दो पटरियों के बीच की दूरी होगी। फिट में बात करें तो तीन फीट तीन पॉइंट तीन सात इंच होगी। वैल्यू टिपिकल है लेकिन ऑलमोस्ट आपको मीटर में पूछी जाएगी, ठीक है, फीट में बहुत कम पूछी जाती है। बात करते हैं नैरो गेज की, यानी कि छोटी लाइन, तो एक मीटर से कम होगी। ये कहाँ से कहाँ तक वेरी करती है? वेरी करती है zero point six one zero से zero point seven six two metre. और बात करें अगर फिट के अंदर तो दो फीट से लेके दो फीट पाँच इंच तक ये जाती है। तो यहाँ से तीनों चीज़ समझ में आ गई होगी। आगे चलते हैं अठारहवें क्वेश्चन की ओर। जयपुर मेट्रो रेल प्रणाली भारत की छठी मेट्रो रेल प्रणाली है। तो ये पूछा जा सकता है ये कितने नंबर की है, कौन सी मेट्रो रेल प्रणाली है, तो छठी है। इससे पहले पाँच हो चुकी है, कोलकाता, दिल्ली, बेंगलोर, मुंबई और गुड़गांव। याद होनी चाहिए आपको, पता होनी चाहिए, नॉर्मल सा क्वेश्चन है। उन्नीसवां, जयपुर के सांगानेर हवाई अड्डे को अंतर्राष्ट्रीय हवाई अड्डे का दर्जा कब दिया गया? उनतीस दिसंबर 2005 को। बीसवां क्वेश्चन, राजस्थान का पहला ड्राइविंग ट्रैक निर्मित किया गया कहाँ पे? जगतपुरा, जयपुर के अंदर। इक्कीसवां क्वेश्चन, रेलवे की छोटी लाइन यानी कि नैरो गेज जो एक मीटर से कम होती है, दो पटरियों की दूरी वही वाली, राजस्थान के किस जिले में है? धौलपुर में। तो एकमात्र राजस्थान का ऐसा जिला है जहाँ पे छोटी लाइन या नैरो गेज देखने को मिलती है, वो है धौलपुर के अंदर, बाकी कहीं पे भी नहीं है। बाईसवां क्वेश्चन, किस बड़ी रेल लाइन पर देश की पहली, ध्यान रखना देश की पहली रेल बस सेवा 2 अक्टूबर उन्नीस सौ चौरानवे से राजस्थान में प्रारंभ हुई? कहाँ से कहाँ तक हुई थी? मेड़ता रोड से मेड़ता सिटी के बीच। ये आप सभी को पता होगा, लेकिन ये डेट ज़्यादा इंपॉर्टेंट है इसके अंदर, बाकी ये चीज़ें तो सबको पता होती है। ठीक है, अगर थोड़ा डीप क्वेश्चन आता है तो डेट पूछ सकते हैं कि कब शुरू हुई थी, दो अक्टूबर उन्नीस सौ चौरानवे को। उत्तर पश्चिमी रेलवे जोन का मुख्यालय कहाँ स्थित है? तो वो है जयपुर के अंदर। ठीक है दोस्तों, आगे चलते हैं चौबीसवां क्वेश्चन, राजस्थान के किस जिले में रेल मार्ग नहीं है? बांसवाड़ा व प्रतापगढ़। ठीक है दोस्तों, लेकिन अब पच्चीसवां क्वेश्चन क्या कहता है? रतलाम, बांसवाड़ा और डूंगरपुर रेल लाइन का शिलान्यास किया गया कब? तीन जून 2011 को बांसवाड़ा के अंदर। ठीक है, यानी कि यहाँ पे काम चालू है, वर्तमान में यहाँ अभी कोई रेल मार्ग नहीं चल रहा है, वहाँ यहाँ पे सिर्फ काम चालू हो चुका है। और इसका शिलान्यास कब हुआ था, ये दोनों क्वेश्चन इसलिए मैंने एक साथ लिखे हैं। शिलान्यास हुआ था तीन जून दो हज़ार ग्यारह को। दोनों चीज़ें आपको पता होनी चाहिए। छब्बीसवां क्वेश्चन देखते हैं दोस्तों अब, राज्य में महिलाओं को सुरक्षित परिवहन सुविधा उपलब्ध कराने हेतु परिवहन निगम की निर्भया बस कब प्रारंभ की गई? ये की गई थी 25 मई 2016 को। आगे वाला क्वेश्चन देखते हैं अब, दिसंबर 2016 तक राज्य में कितने राज्य उच्च मार्ग यानी कि स्टेट हाईवे कितने थे? 170। अट्ठाईसवां क्वेश्चन, राज्य के पहले मेगा हाईवे कहाँ से कहाँ तक था वो भी पता होना चाहिए। फलौदी से राम जी की गोल तक जो कि है बाड़मेर के अंदर का, जोधपुर से करीब 100 किलोमीटर दूर सेतरावा, ये एक जगह है सेतरावा में 8 मई दो हज़ार, दो हज़ार सात को लोकार्पण किया गया यानी कि उद्घाटन किया गया। उनतीसवां क्वेश्चन, देश का पहला लोको इंजन अठारह सौ पंचानवे ईस्वी में कहाँ निर्मित हुआ? वो हुआ था अजमेर के अंदर। आज का लास्ट और तीसवां क्वेश्चन, जयपुर मेट्रो रेल परियोजना के प्रथम चरण का शिलान्यास 24 फरवरी 2011 को किया गया। अभी जो प्रथम चरण है यह कहाँ से कहाँ तक चलती है? जो चरण वन ए है, ठीक है, चरण वन ए मानसरोवर से लेके चांदपोल तक ये आपकी जो जयपुर मेट्रो है वो चलती है। तो अच्छा क्वेश्चन है, परिवहन के क्वेश्चन है पूरे तीस है और गारंटी है एक या दो क्वेश्चन इनमें से पक्का आ जाएगा, ठीक है, एक या दो क्वेश्चन इनमें से आएगा क्योंकि एनएच के क्वेश्चन पूछे जाते हैं वो सारे मेन मेन पूछे जाते हैं, बहुत ज़्यादा डीप नहीं पूछा जाएगा आपसे, आपसे मेन मेन चीज़ें पूछी जाएगी जो मैंने आपको बता दी है। एक्स्ट्रा जो भी नॉलेज थी वो भी मैंने आपको इस वीडियो में बता दी है। तो उम्मीद करूँगा कि वीडियो आपको पसंद आया होगा। वीडियो पसंद आया तो लाइक ज़रूर करना, अपने दोस्तों में शेयर करना और कमेंट ज़रूर करना। और दोस्तों चैनल पर नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब और बेल आइकन को क्लिक ज़रूर करना। तो दोस्तों धन्यवाद, मिलते हैं नए एक वीडियो में।